हेलो प्यारे विद्यार्थियों, Sama Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। I hope कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छे से अपनी वर्कबुक को फिल कर रहे होंगे। आज हम बात कर रहे हैं english class 9th के वर्कशीट नंबर 18 की, यानी टॉपिक रहेगा अपना प्रीपोजिशन। जानेंगे नहीं इस प्रीपोजिशन को किस तरीके से अपने को फिल करना है। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है जहाँ से आप विज्ञान और गणित के कार्यपत्रक को भी देख सकते हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वहाँ पे लिखा हुआ है गणित प्लेलिस्ट और विज्ञान की प्लेलिस्ट, वहाँ से आप उनको कर सकते हैं। इसके कुछ लर्निंग आउटकम्स दिए गए हैं। The learner writes grammatically correct sentence for a variety of situations using preposition, यानी प्रीपोजिशन का यूज करते हुए सही ग्रामेटिकल तरीके से उनको लिखना है। लर्निंग स्किल्स रहेगी रीडिंग एंड राइटिंग, और लर्निंग कुछ हिंट्स दिए गए हैं। The correct use of preposition comes with careful reading practice, the following distinction should be noted. आपको कुछ नीचे निर्देशित किया गया है, उनको अच्छे से पढ़कर करना है आपको। जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिखाया गया है, between denotes in the middle of two, यानी दो के जब बीच में होता है, कोई चीज़ दो के बीच में होती है तो बिटवीन प्रीपोजिशन का यूज किया जाता है। जैसे यहाँ पे दो बनाना दिए गए और बीच में क्या है, एक एप्पल है, तो apple is placed between two bananas. इसी तरीके से अमंग, अमंग का यूज कहाँ होता है, denotes in the midst of more than two, यानी दो से जब ज़्यादा हो और उनके बीच में किसी चीज़ को बताना हो तो अमंग का यूज करते हैं। जैसे one house among many trees, अब देखो एक हाउस है कई सारे पेड़ों के बीच में है तो आ गया अमंग। फिर है since, since is use denote to point of time, यानी पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, निश्चित टाइम के लिए क्या आता है, सिंस आता है। और फोर है वो आता है पीरियड ऑफ टाइम, अनिश्चित समय के लिए। जैसे अब एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे fill in the blanks with the suitable preposition given in the brackets. There is no argument, यानी कोई आर्ग्यूमेंट नहीं है दीज टू ब्रदर्स, यानी दो भाइयों के बीच में, दो भाइयों की बात हो रही है तो याद आ, यहाँ पे आ जाएगा बिटवीन, तो यहाँ अपने को लिखना है बिटवीन। नेक्स्ट है I distributed sweets all the students of my class, यानी सभी विद्यार्थियों की बात हो रही है, सभी विद्यार्थियों को मिठाई डिस्ट्रीब्यूट करनी है तो क्या आ जाएगा अमंग, तो यहाँ पर लिख देंगे अमंग। नेक्स्ट है I have not eaten anything Wednesday, यानी वेनेसडे यानी निश्चित समय बता दिया गया तो यहाँ पे लग जाएगा since. He has been teaching in this school 2013, यानी वह इस स्कूल में पढ़ा रहा है कब से, सिंस, यानी 2013 से पढ़ा रहा है, तो निश्चित समय हो गया 2013, तो यहाँ जाएगा सिंस। नेक्स्ट है he has absent from school, वह स्कूल से एब्सेंट है कब से, लास्ट 3 डेज, यानी कौन से 3 दिनों से ये पता नहीं है तो आ जाएगा 4। नेक्स्ट है I have been writing a letter 2 hours, अब 2 आवर्स है, कौन से 2 आवर्स पता नहीं, 4, तो यहाँ पे आ जाएगा 4।
नेक्स्ट है write sentences based on pictures. आप पिक्चर्स को देख के सेंटेंस बनाने हैं। जैसे इस बॉक्स के अंदर क्या है, एक बॉल है, तो the ball is in the box, तो यहाँ पे प्रीपोजिशन आ गया इन, इन द बॉक्स। यहाँ पे दो जार्स दिखाए गए और बीच में टेबलेट्स, यानी पूरा दिखाई नहीं दे रहा, टेबलेट मानिए हमने, टेबलेट दिखाई दे रही है। तो tablet is placed between two jars, यानी जो टेबलेट है वो कहाँ पे दिखाई दे रही है, उन पैलेस के, सॉरी जार के बीच में दिखाई दे रही है, तो यहाँ पे बिटवीन का यूज हो गया। नेक्स्ट है form sentences using prepositions given below, यानी प्रीपोजिशन आपको फोर का यूज करना और सेंटेंस बनाना है। Sita had been reading for two hours, तो यहाँ पे फोर का यूज हो गया, यानी सीता दो घंटे से पढ़ रही है। फिर है बिटवीन, तो there is house between two trees, यानी जो आपका देयर यानी वह घर है वो कहाँ है, दो पेड़ों के बीच में है, तो आ गया है बिटवीन। सिंस का यूज करना है, I have been living in Jaipur since two thousand fourteen, two thousand four, यानी दो हज़ार चौदह से वह जयपुर में रह रहा है, तो यहाँ पे क्या लग जाएगा, सिंस। अब यहाँ पे यानी प्रीपोजिशन बतानी है आपको। यहाँ पे कुछ नंबर्स लिखे गए हैं, जैसे एक नंबर पे ये चीज़ है, दो नंबर पे यहाँ शूज़ दिखाए गए हैं, और तीन नंबर पे यहाँ पे बॉल दिखाई गई है, चार नंबर पे ये कैच दिखाया गया, पिंजरा दिखाया गया, पाँच नंबर पे यहाँ पे लैंप दिखाया गया है, छः नंबर पे एक सीनरी दिखाई गई है, और सात नंबर पे आपको यहाँ पे एक एक्वेरियम दिखाया गया है। उसके बाद आठ नंबर पे यानी ये चेयर दिखाई गई है। इस तरीके से यहाँ पे कुछ नंबर्स दिए गए हैं, आपको इनके अकॉर्डिंग प्रीपोजिशन का यूज़ करना है। देखें, complete the following sentences using preposition in, on, behind, next to, above, between, under, in front of. First है there is a chandelier the bed, यानी बेड के जो कैंडलियर है वो कहाँ पे है, अबो यानी ऊपर है, तो अबो आ जाएगा। फिर है the slippers are the bed, slippers कहाँ पे है, तो नीचे है, तो अंडर आ जाएगा, अंडर द बेड। नेक्स्ट है the ball is the table, यानी जो बॉल है वो कहाँ पे है, टेबल के नीचे है, तो अंडर आ जाएगा। There is a parrot, parrot कहाँ पे है, पिंजरे के अंदर है, तो इन द कैज आ जाएगा। फिर है the lamp is on the beside, on the bed side, यानी जो लैंप है वो टेबल के ऊपर है, यानी बेड साइड पे है। नेक्स्ट है the poster is behind the bed, यानी पोस्टर है वो बेड के पीछे लगा हुआ है। The aquarium is on the shelves, aquarium है वो सेल्व्स के ऊपर पड़ा हुआ है। फिर है the chairs are the table in front of, यानी उनके सामने है, यानी जो चेयर्स है वो टेबल के सामने है। नेक्स्ट आ जाएगा there is a wardrobe the bed, यानी फ्रंट, इन फ्रंट ऑफ उसके सामने है। There are toys in the shelves, यानी खिलौने हैं वो क्या है, उस अलमारी के अंदर है, सेल्व्स के अंदर है। There is a camera the radio, camera है वो यानी रेडियो के पास में है, next to. The table is the chair, तो उनके टेबल है वो क्या है, दोनों चेयर के बीच में है, तो बिटवीन द चेयर्स। तो इस तरीके से आपको इनको करना है।
नेक्स्ट है answer the following questions based on the picture. इस पिक्चर को देख के आपको कुछ आंसर ट्रू यानी फॉल्स में बताने, जैसे फर्स्ट है ट्रू एंड फॉल्स बताना है। There is a cat sitting on the chair, तो there is cat sitting on chair यानी यहाँ पे बैठी हुई है, तो यानी ये ट्रू है, सही है। दूसरा है there are two cat sitting, one on the table and another and one inside the car, यानी एक तो क्या कह रहा है वो टेबल के नीचे है और दूसरी बता रहा है इनसाइड द कार यानी कार के अंदर है, तो ये फॉल्स है, कार के अंदर नहीं है, कार के बाहर दिखाई दे रही है। तीसरा है there is one cat sitting on the table, एक सिटिंग टेबल नीचे है and one cat under the table, एक टेबल के नीचे, एक कह रहा है टेबल पे बैठी है लेकिन यहाँ पे एक टेबल पे बैठी है और दूसरी यानी ये भी क्या है यहाँ पे फॉल्स है। चौथा है there is one cat inside the shoe, यानी एक शू के अंदर है, दूसरी and the other is under the car और एक कार के नीचे है, तो ये ट्रू है। फिर है there is one cat on the tree, यानी एक कैट ट्री के ऊपर है, दूसरी एंड अंडर द टेबल एक टेबल के नीचे है, तो ये भी ट्रू है। तो इस तरीके से आपको ट्रू और फॉल्स बताना है इसको पिक्चर को देखकर। फिर है fill in the blanks with prepositions given below, in, of, into, inside, on, along, at, इनका यूज करना है। फर्स्ट है I never dreamed of winning a kabaddi match. दूसरा हो जाएगा the boy run into the class. तीसरा है children are sitting in the class, बच्चे क्लास में बैठे हुए। चौथा है this song reminds of me of my best friend. पांचवा हो जाएगा I must come with me along with other people. Six हो जाएगा Reema sits on her favourite chair in the class, यानी रीमा अपनी जो फेवरेट चेयर है उसके ऊपर बैठती है। नेक्स्ट हो जाएगा you must ask question at the end of the story. Next है Smita's favourite place to hide inside the cupboard, यानी इस तरीके से आपको इन प्रीपोजिशंस का यूज़ करना है। आई होप कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.